Hello everyone, this is Shubham Sahu from MGM Medical College Indore और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँ last moment preparation strategy. Paper solving strategy रहेगी। लास्ट के जो 15 डेज हैं उसमें हमें किस तरीके से पेपर सॉल्व करना है, क्या हमारी पेपर सॉल्विंग स्ट्रेटजी रहेगी वो हम बताने वाले हैं। देखिए लास्ट 15 डेज सबसे पहले हमको पता है ट्वेल्व ऑफ सितंबर को नीट का एग्जाम होने वाला है और टू टू फाइव उसकी टाइमिंग रहेगी। अब आपको क्या करना है, अभी जो लास्ट के जो फिफ्टीन डेज बचे हुए हैं उसमें इसी टाइम में two to five two to five में आपको एक फुल सिलेबस का चैप्टर, फुल सिलेबस का सॉरी मॉक टेस्ट सॉल्व करना है, जिसमें कंप्लीट रहेगा सिलेबस। जो स्ट्रेटजी रहती है वही स्ट्रेटजी पे हमें मॉक टेस्ट सॉल्व करना है। हमें क्या क्या चाहिए सॉल्व करते टाइम, एक क्वेश्चन पेपर चाहिए, एक ओ एम आर शीट चाहिए और एक चाहिए पेन। ओ एम आर शीट ज़रूर होनी चाहिए आपके पास। अब क्या करना है, प्रॉपर फिटिंग चाहिए। जैसा एनवायरनमेंट आपको एग्जाम में मिलता है उसी सेम एनवायरनमेंट के साथ प्रॉपर फिटिंग के साथ आपको बैठना है। सेम फिटिंग होनी चाहिए, बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग बाकायदा। जैसा आप वहाँ पर बैठने वाले हो, जो कपड़े पहन के आप जाओगे, एटलीस्ट मैं तो कहता हूँ जो, जो सेंस रहेगा, ड्रेसिंग सेंस, सब कुछ सेम टू सेम आपका वही होना चाहिए जो एग्जाम में होने वाला है। अब आपको क्या करना है कि आपका 2.5 आवर्स में, कम से कम ढाई घंटे में आपका 2.5 आवर्स में आपको अभी, अभी के लिए आपको 2.5 आवर्स में पूरा टेस्ट सॉल्व करना है। अब देखो स्ट्रेटजी क्या रहेगी, सीक्वेंस क्या रहेगा। देखो जो मैं, मैं मैंने फॉलो किया, जो मेरे बहुत सारे बैचमेट हैं जिनके सिक्स से सेवेंटी मार्क्स तक आए, जो उन्होंने फॉलो किया वो बता रहा हूँ। सबसे पहले उन्होंने फॉलो किया बायो, बायो सॉल्व किया, फिर केमिस्ट्री सॉल्व किया, फिर फिजिक्स सॉल्व किया। देखो वो आपका मूड है, यदि आपका फिजिक्स अच्छा है आप पहले फिजिक्स कर लो, केमिस्ट्री कर लो, लेकिन जो जनरली जो मैक्सिमम स्टूडेंट सॉल्व करते हैं, जो बेस्ट तरीका रहता है वो रहता है बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स। बायो में देखिए, अब देखिए चैलेंजिंग काम क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं है, बच्चे पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं, वन एट्टी क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं, लेकिन उनकी ओ एम आर छूट जाती है। कहते हैं भैया हम तो ओ एम आर फिल ही नहीं कर पाए, हंड्रेड क्वेश्चन ही फिल कर पाए, वन टू वन फिफ्टी ही फिल कर पाए। तो ओ एम आर छूटना एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। आपको क्या करना है, उसके लिए आप क्या करो, जैसे आपने फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व किए, आप ओ एम आर फिल कर दो, फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व करो, फिर ओ एम आर फिल कर दो। आप देखोगे आपके चार बार का आप लोगे ड्रॉप और आप ओ एम आर फिल कर दोगे, ठीक है। फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व करके आप ओ एम आर फिल करते जाओ, आपकी ओ एम आर भी फिल होती रहेगी और क्वेश्चन भी सॉल्व होते रहेंगे। अब इन सब स्ट्रेटजी के बीच में एक जो मेन जो थिंग आती है वो क्या है कि इन 15 डेज में आपको पर डे टू टू फाइव एक क्वेश्चन, एक मॉक टेस्ट जरूर सॉल्व करना है। और उस मॉक टेस्ट में आप देखोगे आपको कुछ, कुछ क्वेश्चन सही होंगे, ऐसा तो नहीं पूरे आपके one eighty out of one eighty question अभी तो सॉरी टू हंड्रेड हो गए, पूरे टू हंड्रेड सॉल्व हो जाए, नहीं होगा ना। अभी क्या होगा, कुछ क्वेश्चन सही होंगे, कुछ गलत होंगे। जो गलत क्वेश्चन हुए हैं उन क्वेश्चन को आप टिक मार्क करना। मान लो गलत क्वेश्चन को टिक मार्क किया, उस क्वेश्चन का पूरा कंसेप्ट उठाना। मान लो एन सी ई आर टी का आपने किया, आप बायो सॉल्व कर रहे हो, बायो में मान लो आपको जो फर्स्ट चैप्टर है अपना डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग वर्ल्ड से आपका क्वेश्चन गलत हुआ, जो क्वेश्चन जिस वहाँ से मान लो की से गलत हुआ आपका कोई क्वेश्चन, ठीक है, तो वहीं पर आपको उसी पूरा वो जो पैराग्राफ है वो पूरा पढ़ना है, पूरा पैराग्राफ पढ़ना है। देखो जो आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सॉल्व, वो आपको करते रहना, लेकिन इस टाइम पे आपको एक क्वेश्चन जरूर सॉल्व करना है। Thank you.